हलो फ्रेंड्स मैं दानियाल स्षागत करता हूँ आपका किडो गोडर में फ्रेंड्स आज की विडियो में हम लोग परेंगे Öz और औरyg गवरूरनेंस के इडियो को शुरू करते हैं究 तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि e-governance होता क्या है ए-governance मतलब electronic governance e-governance is an online service where government interacts with citizen and offer services e-governance governance क्या है एक online service है जहां पर government जो है वह अपने citizens के साथ बिजनेसमेंस के साथ डारेक्ट इंट्रेक्ट करती है आगे चलते हैं हम लोग offer services to citizen, businesses and other government departments by making use of information and communication technology और government क्या करता है अपने service को offer करता है किसको citizen को, businessman को और अपने other departments को, किसके मदद से? Communication और information technology के मदद से आगे चलते हैं हम लोग, अब जो interaction होता है government के बीच में और citizens के बीच में या फिर business man के बीच में इसको असल में चार तरह से divide किया गया interaction को तो उसके बारे में हम लोग जानते हैं अगर G2G लिखा हो तो मतलब government direct interact करेंगी किससे? citizen से ठीक है अगर जी टू भी लिखा हुआ है तो government इंट्रैक्क करेगी किससे businessman से अगर जी टू यी लिखा हुआ है तो government किससे इंट्रैक्क करेगी employee से तो यह चार टाइप से यह अब हम लोग देखते हैं कि advantages क्या है e governance का वह सारा advantages है उसमें से मैं आपको कुछ most important advantages बताऊंगा सबसे पहला हमारा faster communication अव्यसी बात ऑनलाइन services में क्या होता है government के बीच में और बाकी जो हमारे citizens है या businessman है कोई बीच में communication क्या हो जाता है बहुत fast हो जाता है क्यों feedback का system होता है अब online services में क्या है आपको तुरंत feedback दे सकते हैं कि आपको जो service मिला वो आपको कैसा लगा आप उसका rating दे सकते हैं कितना rating दिये गूड था या excellent था या very good था तो आप वहाँ पे क्यों feedback भी दे सकते हैं उस service के बारे में उसके बाद है live monitoring of process जो process आपका चल रहा है आप कोई चीज के लिए apply के जैसे pen card के लिए apply के या driving lessons के लिए apply के तो आप उसको live monitor कर सकते हैं आप देख सकते हैं कि आपका process कहां तक पहुंचा उसके बाद क्या है minimum use of hard copy अब online services में आप सारे document को scan करके upload कर देते हैं तो वहाँ पे आपको hard copy की जरुवत नहीं परती है मतलब आपको papers वेगारे की जरुवत नहीं परती है कम इस्तेमाल होता है cost effective online services में offline से कम पैसा कर्च होता है क्योंकि वहाँ पर दलाल वगएर है का जो पैसा होता है offline में वह बच जाता है आप किसी डील बनाने के लिए गया है अब वह आपसे चोदा आजार रुपया मांगने लगा government आपसे आठी आजार रुपया अगर मालनी जे मांग रही है तो आपको ज्यादा लग रहा है वह आपको बीच में एक intermediate बंदा होता है जिसको आम भासा में को बड़ी असानी से ई-government के साइट से या application से आप एक्सेस कर सकते हैं इंक्रीज इंक्रेस्ट ऑफ सीटीजन और इसी के साथ online सर्विस में क्या होता है सीटीजन को भी इंक्रेस्ट मिलता है कि आपको उसको भाग दोर के डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट नहीं ज क्या होंगे सबसे पहले आपको पूर आईटी लिट्रेशी इंफर्मेशन टेक्नलोजी की जो लेट्रेसी है बहुत वीक है दूसरा कि आपका लैक आफ इलक्रीशीटी इन रूलर एरिया आप जो गाहों दियात का एरिया है वहां पे इलक्रीशीटी बराबर करती रहती है तो वहाँ पे भी आपको क्या है e-governance के website या apps को चलाना थोड़ा मुश्किल होता है privacy problem एक है online services में obviously बात आपका privacy problem होता है आपके मालनी जो कोई account है जिसका password आप बहुत विक रखे हुए तो वो hack होने का chances रहता है आगे चलते हैं lack of communication between different departments अब different different departments में क्या है communication का भी lack होता है communication gap होता है एक दूसरे से जल्दी communicate नहीं कर पाते हैं उसमें भी आपको time लगता है इसी तरह से आपको कुछ application है government के जो बहुत famous है e-governance के जैसे एम परिवान है इस पे आप अपने जो आपके बाइक है या आपके पास car है कोई भी विकल है उसका सारा detail आप डाल सकते हैं इस पे upload करके रख सकते हैं आपको paper लेके चलने की जरूरत नहीं परेगी उसी तरह से एक beam भी हमारा application है एक online RTI है उसी तरह से एक among भी है और भी बहुत सारा है मैंने few example आपको दिखाया तो यह तहा हमारा e-governance होता क्या है और उसके advantages और disadvantages I hope आपको समझ आया होगा आप क्या है तो इसका screenshot ले सकते हैं